भरे मंच से भाजपा जिलाध्यक्ष रवि मालवीय को कार्यकर्ताओं ने सुनाई खरी खोटी। जिलाध्यक्ष पर फूटा कार्यकर्ताओं का गुस्सा। क्या उपेक्षा का शिकार हो रहा बुधनी विधानसभा का भाजपा कार्यकर्ता। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के विधानसभा क्षेत्र नसरुल्लागंज में भाजपा कार्यकर्ताओं ने जिलाध्यक्ष रवि मालवीय को भरे मंच से खूब खरी खोटी सुनाई। मंडल कार्य समिति की बैठक के दौरान पूर्व मंडल अध्यक्ष बाबूलाल जाट ने कार्यकर्ताओं का दर्द बयां करते हुए कहा कि जिलाध्यक्ष खुद सर्वे सर्वा न बने, पदाधिकारियों को भी अवसर प्रदान करे। जाट यही नहीं रुके, उन्होंने कहा कि जिलाध्यक्ष के अलावा अधिकारी किसी की नहीं सुनते और जिलाध्यक्ष कार्यकर्ताओं की नहीं सुनते। उन्होंने कहा कि भाजपा कार्यकर्ता उपेक्षा का शिकार हो रहा है, वह अपनी बात लेकर जाएं तो जाएं कहा। जाट ने अध्यक्ष को दो टूक शब्दों में कहा कि जिलाध्यक्ष सारे पावर अपने पास न रखें, वो मंडल अध्यक्षों को भी साथ लेकर चले।
कि हम मतदान केंद्र पर अभी रवि जी कह रहे थे ना, हम हार जाते हैं, पैंतालीस हजार वोट से हम हार गए, अभी बीच में उनके सामने अरुण जी आ गए। हाँ, आप भी तो देखिए, आप जिलाध्यक्ष हो, हमारे बहुत वरिष्ठ हो, हमें आपके खिलाफ बोलने की आवश्यकता तो नहीं है, लेकिन संकेत जरूर दे सकते हैं। संगठन भी देखे कहाँ चूक रहा है। ये तो होना नहीं चाहिए ना कि एक अधिकारी को यदि मैं फोन करूँ वो मेरी नहीं सुने और वो ये कहे मुझे अमुक अधिकारी का फोन आएगा आपकी ओर से तो काम करूँगा। यदि इस प्रकार की डिक्टेटरशिप हमारे संगठन में आती है वो भी पसंद नहीं है। अब हमारे मंडल अध्यक्षों को भी अधिकार क्यों नहीं देते? चार मंडल है हमारे पास। पहले मंडल अध्यक्षों की सिफारिश नहीं कर रहा हूँ, पहले महसूस किया कि ऊपर आते रहते, हमारा काम नहीं होता, हमारे अधिकारी बात नहीं सुनता। भाई नहीं सुनता तो जिलाध्यक्ष से बोलो, जिलाध्यक्ष की नहीं सुने तो प्रदेश अध्यक्ष से बोले। अब हमारे बीच में एक दुविधा और आ गई कि जिलाध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष के बीच में हमारे जननायक प्रदेश अध्यक्ष जी भी कुछ नहीं को छोड़ते थे, प्रभारी मंत्री आते उनसे कुछ कहो तो वो कहते नहीं नहीं वो शिवराज का एरिया हम हाथ में। जिलाध्यक्ष से कहने जाए तो मैं क्या करूँगा, बहुत करनी। आखिर हम काम कैसे कराएंगे? जनहित के कार्य तो प्रशासन ही करेगा दोस्तों। विधानसभा लोकसभा केवल कानून पास करता है, उसका एग्जीक्यूशन प्रशासन करता है। प्रशासन पर आपकी अकेले की पकड़ होगी काम नहीं चलेगा। आप अपने दस मित्र बनाइए, दस दोस्त बनाइए, दस संगठन के अधिकारी कार्यकर्ताओं को तैयार कीजिए जिनकी बात थाना प्रभारी माने, एस डी एम माने, तहसीलदार माने और अधिकारी माने, तब जाके आपकी गाड़ी आगे बढ़ेगी। और यदि ये दौड़ रही है तो वो जो शिकायत है कि पैंतालीस हजार फलाने को मिल गए थे वो कम हो जाए।
Bureau report, E M S T V, Nasrullahganj.